Hello everybody, how are you all? I hope each one of is fine and doing great in your studies. So इस वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लिश सेक्शन के बारे में, ठीक है। बहुत लोगों को इसमें प्रॉब्लम थी एंड बहुत लोगों की रिक्वेस्ट भी इस सेक्शन को लेके आई है। एंड ऑलरेडी मैंने इस पर वीडियो बना रखा है, ठीक है। जिन लोगों ने नहीं देखा तो आप ओल्ड प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं, ठीक है। फिर दोबारा से हम इस सेक्शन के बारे में बात करने जा रहे हैं। देखिए, इंग्लिश सेक्शन के लिए हमारे लिए जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, जो बेस बताया जाता है जैसे, तो वो है रीडिंग, ग्रामर एंड वोकैब्स, ठीक है। रीडिंग इसलिए कहा जाता है इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब हम रीडिंग कर रहे होते हैं तो हमारी स्पीड भी एक होता है नहीं, रीडिंग की जो स्पीड है वो भी अच्छे से होनी चाहिए, क्योंकि जब हम क्वेश्चन एग्जाम में सॉल्व कर रहे होते हैं, मॉक टेस्ट में सॉल्व कर रहे होते हैं, तो वो जो आरसी होता है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हो गया, क्लोज टेस्ट हो गया, जब हमारी स्पीड नहीं होगी रीडिंग में तो हम चीज़ों को जल्दी अंडरस्टैंड ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इसलिए अगर हमारी स्पीड अच्छी होगी रीडिंग में तो जल्दी जल्दी पढ़ के हम उन चीज़ों को समझ सकते हैं। अगर हमारी स्पीड में ही प्रॉब्लम है तो हम समझेंगे कब कब रीड करेंगे, इसलिए डेली हमारी रीडिंग होनी ही चाहिए, ठीक है। अब बात आती है कि हम रीड क्या करें, ठीक है। काफ़ी लोग बोलते हैं द हिंदू पढ़िए, कोई बोलेगा Economic Times and Indian Express, but according to me आपको जो अच्छा लगता है आपको वो रीड करना है, ठीक है। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप कोई स्पेसिफिक द हिंदू बोला गया तो आपको द हिंदू ही पढ़ना है। जो न्यूज़पेपर आपको समझ में आता है, इंडियन एक्सप्रेस हो गया, एंड उसमें से भी आपको अगर पूरा पेपर पढ़ना है तो आप वो भी पढ़ सकते हो, ठीक है। या आपको कोई आर्टिकल पढ़ना है, जो भी चीज़ें जिस टॉपिक में आपको इंटरेस्ट है वो चीज़ें आपको रीड करनी है। उससे क्या होगा, जब आप अपना इंटरेस्टेड टॉपिक पढ़ोगे तो उसमें आपको इंटरेस्ट आएगा, चीज़ें आपको समझ में आएंगी एंड धीरे धीरे आपकी अंडरस्टैंडिंग बिल्ड होती जाएगी, ठीक है। एंड उसके अलावा आपके पास कोई बुक है, ठीक है, जो काफ़ी लोग बुक रीड करना पसंद करते हैं, बहुत सारी बुक्स होती हैं उनके पास, ठीक है। कोई भी स्टोरी जो भी आपको अच्छा लगता है, ठीक है। एंड नॉवेल, ठीक है, जो कि मैं पढ़ती हूँ, मुझे अच्छा लगता है बुक्स एंड नॉवेल्स वगैरह पढ़ना। एंड एडिटोरियल में एक टाइम फिर भी स्किप कर सकती हूँ, बट मैं ये नहीं स्किप करती हूँ, ठीक है। जो मुझे अच्छा लगता है वो मैं पढ़ती हूँ, वही चीज़ मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है, कि रीडिंग उसी पे बेस है। कोई ज़रूरी नहीं कि आपको ये पढ़ना ही पढ़ना है, कंपलसरी है, बस आपकी रीडिंग होनी चाहिए। आप कोई भी बुक उठा के पढ़िए जिस टॉपिक में आपको इंटरेस्ट है, या कोई आप डेली स्टोरी पढ़ना आपको पसंद है, नॉवल पढ़ना पसंद है, आप वो रीड करिए, बस आपकी रीडिंग होनी चाहिए। ये मेरा मानना है, जो मैं करती आ रही हूँ वही चीज़ मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। एंड आपको इससे बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। एंड रीडिंग इसीलिए बोली जाती है क्योंकि आपकी एक फ़्लो बनता जाता है, स्पीड बनती जाती है, अंडरस्टैंडिंग आपकी डेवलप होती जाती है, इसलिए आपको रीडिंग के लिए कहा जाता है, बस। दूसरी चीज़ ग्रामर, ठीक है। ग्रामर तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इंग्लिश सेक्शन के लिए, बिकॉज़ जितने भी क्वेश्चंस होते हैं, अगर हम रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को हटा दें या फिर क्लोज टेस्ट को, क्लोज टेस्ट में भी आप बोल सकते हो क्योंकि उसमें जो क्वेश्चंस होते हैं <clears throat> बीच बीच में, सॉरी, जो क्वेश्चंस ऐसे आ जाते हैं जब हमें सेंटेंसेस जो टेंसेस हमारे होते हैं ग्रामर पोर्शन में, या फिर आप कह सकते हो आर्टिकल वगैरह हो गया, तो वहाँ पे भी आपका ग्रामर बहुत हेल्प करता है, ठीक है। ग्रामर के जो रूल्स हैं वो आपके फिलर्स में भी, क्लोज टेस्ट में भी एंड कॉलम बेस्ड क्वेश्चन हो गया, एरर डिटेक्शन में तो आपको पता ही है सारे रूल्स पता ही, मतलब बेस्ड रूल पे ही बेस्ड होते हैं आपके क्वेश्चंस, ठीक है। तो ग्रामर ये रोल प्ले करता है आपको कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को छोड़ के जो भी चीज़ें होती हैं आपकी वो ग्रामर पे ही बेस्ड होती हैं। अब ग्रामर इतना वास्ट है आपका कि कितना आप पढ़ोगे, सारे रूल्स हैं, उसके रूल्स पे भी कुछ एक्सेप्शंस भी आपको दे रखे हैं, ठीक है, कि कहाँ पे कोई रूल अगर यूज़ हो रहा है तो उसके बियॉन्ड मतलब नोट में देख के एक आपको उसके एक्सेप्शंस भी दिए रहते हैं, ठीक है। तो इसीलिए वन ट्वेंटी रूल्स जो कि काफ़ी फेमस है, आप लोगों ने भी बहुत अच्छे से सुना होगा इस टर्म को, ठीक है। ये वही रूल है जो आपके एग्ज़ाम में रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। एक तरीके से आप बोल सकते हो कि एक कलेक्शन है उन रूल्स का जो आपके एग्ज़ाम में बार बार पूछे गए हैं, ठीक है। उन्हीं की एक आ, क्या बोलते हैं आप, हाँ बोल सकते हो कि इंपॉर्टेंट रूल्स हैं, इसीलिए वन ट्वेंटी रूल्स बताए गए हैं। एंड ये रूल्स मैम ने, निमिषा बंसल मैम ने, इनका वीडियो भी यूट्यूब पे भी आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी पे भी फ्री क्लासेस में आई थिंक है प्रोवाइडेड, या तो आपको वहाँ पे भी मिल जाएगा, ठीक है। तो इसी, इसमें सारे इंपॉर्टेंट रूल्स ही हैं आपके, ठीक है। अब ये रूल्स जैसे कि अगर मैं इस समय एग्जांपल तो नहीं बता सकती, बट आप मान लीजिए जैसे कि फिलर में आप कोई क्वेश्चन कर रहे हो, ठीक है, तो उसमें कहाँ पे प्लूरल वर्ब आनी है, कहाँ पे सिंगुलर आनी है, कहाँ पे आपको हैव यूज़ करना है, कहाँ पे हैज़, कहाँ पे इज़ एम आर हो गया, या फिर सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट अग्रीमेंट होते हैं क्वेश्चंस, या आर्टिकल हो गया, ठीक है, जो तीन आर्टिकल है आपके, तो उससे पहले सॉरी उसके बाद में प्लूरल है या सिंगुलर फॉर्म मतलब वो नाउन वगैरह दे रखा है, तो आप उसको आइडेंटिफाई कर सकते, मतलब अगर आपका आर्टिकल दे रखा है या नहीं दे रखा है, ठीक है, वही फिल करना है आपको। तो अगर वहाँ पे चीज़ें दे रखी होंगी, अगर आपने रूल्स पढ़ रखे हैं तो आपको चीज़ें क्लियर रहेंगी कि कहाँ पे कौन सा आर्टिकल आएगा, कहाँ पे आपको कौन सी वर्ब यूज़ करनी है, ठीक है। अगर सिंगुलर दे रखा है, नाउन हो गया, या वर्ब दे रखी है तो उसके साथ आपकी कौन सी वर्ब की फॉर्म आएगी, ठीक है। इसलिए मैं बता रही हूँ कि आपके ग्रामर के जो रूल्स हैं हर चीज़ में हेल्प करते हैं, फिलर्स में भी, ठीक है। एंड उसी से रिलेटेड बोलते हैं लोग कि एलिमिनेशन, एलिमिनेशन मेथड बस वही होता है। मान लीजिए फाइव ऑप्शंस आपको दे रखे हैं एंड आपने वोकैब्स मतलब आ, ऐसी वोकैब हैं जो आपने नहीं सुनी, आपको नहीं याद आ रहा है माइंड में उस वक्त कि इसका मीनिंग क्या होगा, तो वहाँ पे आप एलिमिनेट कर सकते हो, जैसे कि फॉर्म देख के कि किस फॉर्म में दिया है, सेंटेंस का फॉर्म क्या है एंड वर्ब की कौन सी फॉर्म दे रखी है, इस तरह करके आप एलिमिनेट करके वहाँ से आंसर अपना फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें बहुत हेल्प करती हैं आपके फिलर्स में भी। ये चीज़ें मैं प्रैक्टिकली खुद करती हूँ, वही चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। आपने मॉक टेस्ट में भी देखा होगा एंड एग्ज़ाम में भी आपको इस तरह की चीज़ें हेल्प करती होंगी, ठीक है। वही चीज़ें आपको मैं बता रही हूँ, ठीक है। और अगर आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे क्वेश्चंस में तो आप इस तरह देखते होंगे, कुछ लोगों ने किया भी होगा इस चीज़ को, ठीक है, फील कि हाँ ऐसा होता है, ठीक है। तो ग्रामर इस तरह से हेल्प करती है। वही चीज़ आपकी जैसे कॉलम बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक। कभी कभी क्या होता है कि आ, जो है कॉलम ए बी नहीं मैच कर रहा होता है, तो अगर हमने सेंटेंसेस पढ़ रखे हैं तो सेंटेंस से सेंटेंस मैच होता था कि कहाँ पे सिंगुलर वर्ब कैसे करके मतलब थर्ड फॉर्म आ रही कहाँ पे आ रही, तो ऐसे करके भी क्वेश्चंस हो जाते हैं अगर आपको पेयर नहीं मिल पा रहे हैं।
ठीक है। और देखा जाए किस तरह के क्वेश्चन हैं आपके कनेक्टर वगैरह तो उन सब चीज़ों में तो आपको पढ़ना पड़ेगा, वो भी ग्रामर के पोर्शन में, तो वो भी चीज़ें आ जाती हैं। एंड उसके अलावा जैसे और भी क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, क्वेश्चंस के नाम नहीं है, जैसे आपके हाँ स्वाइपिंग वाले हो गए तो उसमें भी आप पता कर सकते हो, ठीक है। क्वेश्चंस अगर आप सॉल्व कर रहे हो, प्रैक्टिस आपकी डेली चल रही है, तो आप खुद ही उस चीज़ को रियलाइज़ करोगे कि हाँ ग्रामर का क्या रोल है, ठीक है। तो ग्रामर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा है, इसलिए कहा जाता है कि इतने रूल्स तो आप पढ़ ही लीजिए, ठीक है। उसके बाद लास्ट आता है हमारा वोकैब, ठीक है। तो वोकैब में क्या करना है, हाँ, इसके लिए भी काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि मैं कैसे करती हूँ। स्टार्टिंग की बात करूँ तो मेरे पास भी एक मोटी सी डायरी मैंने भी बनाई थी, ठीक है। उसमें मैं सारे जो भी वर्ड्स मुझे न्यू दिखते थे एडिटोरियल में या कहीं मैं पढ़ती थी तो उसको नोट डाउन करती थी। उससे रिलेटेड जो भी सिनोनिम्स एंटोनिम्स मुझे जो भी समझ में आते थे मैं सब लिखती थी। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, कुछ वर्ड्स हमें ध्यान रहते हैं, कुछ वर्ड्स नहीं रहते हैं, ठीक है, क्योंकि हम डेली उन्हें रिवाइज़ नहीं करते हैं। जैसे करंट अफेयर हो गया, वैसे ही आप इसको समझ लीजिए कि अगर आप नहीं रिवाइज़ करोगे तो कैसे आएंगे। इसलिए जो भी आप रीड कर रहे हो, चाहे बुक पढ़ रहे हो, नॉवल पढ़ रहे हो, एडिटोरियल, जो भी आपको नया वर्ड दिखता है तो आप उसको वहीं पे, चाहे आप डिक्शनरी में उसको सर्च कर लीजिए या जहाँ से भी आपको सर्च करना, उसका मीन क्या होता है, उसके जो भी सिनोनिम्स वगैरह देखने हैं, ठीक है। तो आप उसको रिवाइज, मतलब ये है कि आप उसे डेली अपने लाइफ में यूज़ करना स्टार्ट कर दीजिए, बस ये हो सकता है। यही मैंने चीज़ें अपनी लाइफ में भी अपनाई हैं, ठीक है। आप कोई नया वर्ड देखते हो तो आप उसको सेंटेंस में यूज़ कर सकते हो या अपनी डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हो, या आपके सामने अगर डेली वो आएगा वर्ड तो आपको खुद ही याद हो जाएगा। उसके लिए कोई अलग से डिक्शनरी आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है, नोट डाउन करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये मैं चीज़ करके देख चुकी हूँ, मुझे तो कोई बेनिफिट नहीं मिला, ठीक है। तो आप भी अपना टाइम मत वेस्ट करो। बट ये है कि हाँ, अगर आपको कोई नया वर्ड दिखता है तो उसको कोशिश करो कि अगर आपको, क्योंकि दिन में आ, कितने ही वर्ड मिल जाएंगे अगर आप पढ़ रहे हो, ठीक है, रिपीट ही होते रहते हैं वर्ड्स, कुछ ही होते हैं जो वर्ड्स नए होते हैं, तो आपको डेली लाइफ में उन्हें यूज़ करना है, ठीक है। बाकी अगर आपको कोई मॉक टेस्ट में अगर आपको कोई नया वर्ड दिखता है तो एनालिसिस पार्ट में उसको ध्यान से अच्छे से देखिए, उन्हें याद कर लीजिए, ठीक है। या फिर आप चाहें तो वीकली उसको वीकली देख भी सकते हैं कि कौन सा नया वर्ड आपने जो इस वीक आपने लर्न किया था, सीखा है, तो आपको याद है या नहीं याद है, ठीक है। इस तरह आप कर सकते हैं, ठीक है। तो वन ट्वेंटी रूल्स की बात करें अगर ग्रामर की, तो उसके लिए आप इस बुक के साथ जा सकते हैं, ठीक है। ये निमिषा बंसल मैम की बुक है, ठीक है, one twenty rules of grammar. इसमें आपके रूल्स के साथ साथ आपको दे रखे हैं जो भी आपके जिस तरह के जितने टाइप के भी क्वेश्चंस होते हैं आपके, ठीक है, फिलर्स हो गया, कॉलम बेस्ड क्वेश्चन हो गया, पैराजम्बल्स हो गए, ठीक है, वर्ड स्वैपिंग हो गई, उनकी सबकी दी हुई है कि वे कि किस तरह से उस उन क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है। उसके साथ ही आपके टेन मॉक टेस्ट पेपर दे रखे हैं प्री मेंस के, जो भी प्रीवियस ईयर में आए हैं वो भी दे रखे हैं इसमें, एंड फिफ्टीन प्रैक्टिस सेट्स हैं। एंड जो भी रूल्स आपके दिए हुए हैं उन पे बेस्ड आपकी थाउजेंड से भी ज़्यादा इसमें एरर डिटेक्शन के क्वेश्चंस हैं विद डिटेल एक्सप्लेनेशन। और मैंने ये खुद सॉल्व किया, इसमें आपको बता रही हूँ, दिखा देती हूँ। इसमें इंडेक्स जो है इसका, ठीक है, तो ये है, ये हैं आपके रूल्स, ठीक है। देन उसके बाद ये प्रैक्टिस सेट्स हैं आपके फिफ्टीन, ठीक। और ये उसके बाद जो चीज़ें दे रखी हैं, ठीक है, जैसे कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की स्टडी हो गई, क्लोज टेस्ट हो गया हमारा, फिलर्स हो गया, पैराग्राफ हो गया, completion, sentence improvement, sentence rearrangement के क्वेश्चंस हो गए, तो वो सारी चीज़ें इसमें दे रखी हैं, ठीक है, कि कैसे उन क्वेश्चंस को करना है, क्योंकि हर क्वेश्चन को करने की अलग अलग ट्रिक्स होती हैं, वो भी चीज़ें आनी चाहिए, ठीक है। जैसे कि आपको फिलर्स का बता रही थी, क्लोज टेस्ट का बता रही थी, तो ये सब चीज़ें हैं प्रैक्टिस सेट्स। और बाकी ठीक है, ये देख सकते हैं जैसे कि आपके रूल्स दे रखे हैं, ठीक है, रूल्स के जो भी एक्सेप्शन है उसके भी देख सकते हैं विद एग्जाम्पल, ठीक है, उनका एक्सप्लेनेशन भी दे रखा है यहाँ पे, ठीक है, प्रॉपर एग्जाम्पल के साथ, ठीक है। तो ये आपके रूल्स हैं एंड उसके बाद जो आपकी ये प्रैक्टिस सेट्स हैं यहाँ पे, ठीक है, जितने फिफ्टीन प्रैक्टिस सेट्स आपके दे रखे हैं, तो बहुत सारे क्वेश्चन हैं इसमें, ठीक है, प्री एंड मेंस लेवल दोनों, ठीक है। तो आपको प्रैक्टिस के लिए बहुत अच्छी बुक है ये, ठीक है। तो ये रहे हमारे सारे क्वेश्चंस, ठीक, ओके। एंड बुक्स के साथ भी इनकी क्लास भी है, अगर आपको नहीं इसमें बुक्स है तो आपको यूट्यूब पे भी एंड अनअकैडमी पे स्पेशल क्लास में आपको वन ट्वेंटी रूल्स ग्रामर की जो है क्लासेस मिल जाएंगे, आप वहाँ से भी देख सकते हो। बट ये है कि अगर मान लीजिए आपके एग्जाम्स हैं तो वही चीज़ है ना कि आप बार बार वीडियो कहाँ से देखोगे, तो बुक से ये रहता है कि मान लीजिए कोई रूल आप भूल गए, ठीक है, आपको देखना है एग्जाम से पहले, अगर आप रिवीजन करना चाहते हैं उसका, तो आप बुक से ईजिली कर सकते हैं, ठीक है। एंड प्रैक्टिस के लिए भी जितने सारे इसमें प्रैक्टिस सेट्स दे रखे हैं, तो उस प्रैक्टिस से भी आपकी काफ़ी मतलब इंप्रूवमेंट होगा हर टॉपिक में, हर चीज़ में, ठीक है। तो इससे बहुत सारे प्रैक्टिस सेट्स हैं, जो मॉक टेस्ट हैं उसकी प्रैक्टिस से, ठीक है। एंड दूसरी चीज़ मैं आपको दिखा देती हूँ एरर डिटेक्शन की जो न्यू पैटर्न के क्वेश्चन हैं।
ये है निमिषा मैम की प्रोफाइल, अगर आप फॉलो कर रखे होंगे तो यहाँ पे शो करेगा, ठीक है। तो इसमें जो स्पेशल क्लासेस, जिनके पास प्लस सब्सक्रिप्शन नहीं है, मैं उनके लिए बता रही हूँ। तो जब आप स्पेशल क्लासेस में जाएंगे तो यहाँ पे आपको क्लासेस दिख जाएंगे, जैसे कि आईपीएस क्लर्क के पीओ के जो अभी एग्ज़ाम आने वाले हैं, तो उसको लेके मैम ने मॉक टेस्ट जो भी कराए हैं आपको, ठीक है। तो ये मॉक टेस्ट हैं आपके जितने पार्ट दे रखे हैं, ठीक है। तो ये मॉक टेस्ट हो गई। ये एरर डिटेक्शन की क्लास मैम की डेली होती है वन थर्टी पे, ठीक है। तो जिन लोगों को एंड ये एरर डिटेक्शन के जो क्वेश्चंस हैं, जैसे कि बुक के बुक से प्रैक्टिस करने के बाद जो भी आप एडिटोरियल पढ़ते हो डेली जो न्यूज़पेपर होता है उससे मैम खुद ही क्वेश्चन से फ्रेम करती हैं, ठीक है। तो न्यू पैटर्न के क्वेश्चंस इसमें आपको मिल जाएंगे। अगर आप चाहें तो ये फ्री क्लासेस है आपको वन थर्टी पी एम पे, चाहे तो आप रिकॉर्डेड भी देख सकते हैं, लाइव भी देख सकते हैं, जिनको एरर डिटेक्शन में प्रॉब्लम होती है। एंड जिसकी मैं बात करी थी ये रहे आपके वन ट्वेंटी रूल्स ऑफ ग्रामर, ठीक है। तो मैं बस दिखाने के लिए आपको बताई थी, यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारी क्लासेस हैं आपकी, ठीक है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं। बाकी आप अगर किसी और एजुकेटर को भी फॉलो करने होंगे तो आप उनकी भी देख सकते हैं, बट मैंने देखा नहीं तो मैं नहीं बता सकती आपको उनकी स्पेशल क्लासेस में आपको क्या मिलता मिलेगा, मतलब सॉरी, ठीक है। तो इसमें मैम की जितनी भी क्लासेस थी फ्री वो मैंने आपको दिखा दी हैं, ठीक है। तो अगर जिन्हें प्रॉब्लम हो रही है इस टॉपिक में, एरर डिटेक्शन हो गया है आपका या one twenty rules of grammar, तो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। बाकी बुक का लिंक आपको description box and comment box में मिल जाएगा, अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो ले सकते हैं, ठीक है। और भी कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you everybody and good night.